Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, दिसंबर माह में अमावस्या कब है और अमावस्या में क्या-क्या करना चाहिए, पितृ को खुश करने के लिए कैसी पूजा करनी चाहिए, वो सारी चीज़ बताने वाली हूँ। तो ध्यान से सुनिएगा, कहीं मत जाइएगा। paush amavasya 2022 साल की आखिरी अमावस्या कब है, जाने पूजन विधि और महत्व, सावधानियां। paush amavasya 2022 date. paush amavasya साल की आखिरी अमावस्या है। ये अमावस्या 23 दिसंबर 2022 शुक्रवार को मनाई जाएगी। धार्मिक मान्यता के अनुसार अमावस्या तिथि का बड़ा महत्व है। इस दिन पितरों की शांति के लिए पूजा की जाती है। वहीं पितृदोष और काल सर्प दोष से मुक्ति के लिए इस दिन उपवास रखा जाता है। paush amavasya 2022 इस साल का अंतिम महीना दिसंबर शुरू होने वाला है। वैदिक पंचांग के अनुसार पौष माह में कृष्ण पक्ष की अंतिम तिथि को पौष अमावस्या कहते हैं। धार्मिक मान्यता के अनुसार अमावस्या तिथि का बड़ा महत्व है, क्योंकि कई धार्मिक कार्य अमावस्या पर किए जाते हैं। पितरों की आत्मा की शांति के लिए इस दिन तर्पण श्राद्ध किया जाता है। वहीं पितृदोष और काल सर्प दोष से मुक्ति के लिए इस दिन उपवास रखा जाता है। पौष के महीने में सूर्य की उपासना का विशेष महत्व है। ये साल की आखिरी अमावस्या है। इस बार paush amavasya 23 दिसंबर शुक्रवार को मनाई जाएगी। paush amavasya का महत्व। paush amavasya 2022 इम्पोर्टेंस। हिंदू धर्म के अनुसार सभी अमावस्या तिथियों के दिन पूजा अर्चना का महत्व बताया गया है, लेकिन इन सब में पौष मास की अमावस्या को ही पुण्य फलदायी बताया गया है। माना जाता है कि ये शुभ माह धार्मिक और आध्यात्मिक चिंतन मनन के लिए ये सर्वश्रेष्ठ होता है। paush amavasya पर पितरों की शांति के लिए उपवास रखने से न ही केवल हमारे पितृगण तृप्त और खुश होते हैं, बल्कि ब्रह्मा, इंद्र, सूर्य, अग्नि, वायु, ऋषि, पशु, पक्षी समेत भूत प्राणी भी तृप्त होकर प्रसन्न होते हैं। paush amavasya पूजन विधि। paush amavasya का दिन पितरों के लिए खास माना जाता है। ये दिन पितरों के तर्पण के लिए सबसे शुभ माना जाता है। इस दिन सबसे पहले स्नान करें। स्नान करने के बाद सूर्य को सबसे पहले गंगा जल से अर्घ दे और उसके बाद लाल पुष्प चढ़ाएं। आप चाहे तो इस दिन पितरों की आत्मा की शांति के लिए उपवास भी कर सकते हैं। paush amavasya के दिन पीपल के पेड़ का पूजन करें और तुलसी के पौधे की परिक्रमा करें। इसके बाद पितरों के नाम का दान पुण्य करें। paush amavasya के दिन करें ये काम। पहला, इस दिन भगवान सूर्य का पूजन करें और उन्हें तांबे के लोटे से जल अर्पित करें। दूसरा, इसके बाद अपने पितरों से पितृदोष की मुक्ति की प्रार्थना करें। तीसरा, इस दिन अपने पितरों के लिए उनका मनपसंद भोजन बनाएं। पहला हिस्सा गाय को चढ़ाएं, दूसरा कुत्ते को और तीसरा कौवे को चढ़ाएं। चौथा, इस दिन पीपल के पेड़ के नीचे अपने पितरों के नाम का घी का दीपक जलाएं। पांचवा, paush amavasya के दिन जरूरतमंदों की दान करें। paush amavasya के दिन भूल कर न करें ये काम। पहला, अमावस्या की रात किसी भी सुनसान जगह पर जाने से बचना चाहिए। दूसरा, अमावस्या के दिन जल्द उठकर स्नान करना चाहिए और फिर सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए। तीसरा, इस दिन किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। चौथा, साथ ही इस दिन तामसिक भोजन और मंदिरा पान भी वर्जित माना गया है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये अमावस्या वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support, stay connected.